हेलो नमस्कार दोस्तों केंसे आप सब्सक्राइब सब्सक्राइब आप सब्सक्राइब करता हूँ अपने चालें दीम टेग में इस वीडियो में आप सब्सक्राइब को बताने वाला हूँ पहले बात करते हैं इसकी स्पेसिफिकेशन के बारे में तो यहां पर इस टीव में आपको फॉर के रिजिशन मिलता है जिसकी मदद से आप जो यह यह जी का टीवी है इसमें हाई डेफिनेशन रिच डीटेल्स एंड वीड वीशुल्स देख सकते हैं 4K की IPS डिस्पेय होने की वज़े से इसमें बहुत ही अच्छी जो डीटेल्स दिखती हैं अगर आपके वीडियो में या फिर कुछ फिलिम्स देख रहे हैं तो उसमें नॉइस है तो भी एलिमिनेट कर देता है यह इसमें आपको जो है यह प्रोसेसर जो है आपको अच्छे कलर्स दिखाता है और इंप्रेसिव कॉंट्रेस्ट भी देता है अब स्केलिंग की टेक्नलोजी यहां पर है इस प्रोसेसर में तो जो लो रेजिशन की इमेज़ेस होती है तो उनको जो है शार्प एंड वेवीड वीशो से देखें आपको दिखाएगा ट्रू कलर एकुरस आपको जाएएघे ज्ञाएघ dobr vu से नहीं होता है उसमें आपको कलर्स की डिफार्ण्स देख्रेंगा एक द एक्षाप देखें के टीवीश को तो टू क्लर एकुरसी होने की वजह से आपको शार्प रिच एंड रियलिस्टिक शेड्स देखने को मिलते हैं कि जो कलर से उनकी एकुरेसी जो होती है जैसे ब्लू है तो काफी अच्छा ब्लू देखने को मिलेंगा यहां पर एंड डीटियस वर्च्वल एक्स आडियो है इसमें तो इसकी मदद से आपको मल्ट एक टेन एंड है देखने मिलता है तो आपको मल्टि एच्डियर फारमेट भी सपोर्टेट है इसमें एंड ऑप्टिमाइज भी हो जाते हैं इसमें आपको शीन एडजिस्मेंट की टेकनोलजी मिलती है जो की एली की तरफ से आता है आपके सबी सीन्स को आप्टिमाइज कर देता है एंड जो डैनमिक सीन्स होते हैं वो भी काफे अची तरह से आप्टिमाइज होके इस टीवी में दिखते हैं आप एंजय कर सकते हैं HDR क्वालिडी के विशुल्स आपको इस टीवी में एयर प्लेट टू मिलता है तो अगर आपके पास एपल के डिवाइस है जैसे आ देख सकते हैं बड़ी सी स्क्रीन में इस टीवी में आपको कनेक्टिवीटी में भी अच्छी फीचर्स मिलती है जैसे कि यूएस्बी मिलता है लैन है है ब्लूटूथ भी मिलता है तो आप यूएस्बी के ज़रिये अगर आप चाहें तो एक्स्टरनल हार्ड़ाइस को भी कनेक्ट कर सकते हैं इस टीवी के साथ में अपने फेवरेट कॉंटेंस को बड़ी सी स्क्रीन पे देखने के लिए आप कनेक्ट कर सकते हैं ब्लूटूथ हेड़सेट या फिर होम त्याटर जो की सपोर्ट करता है ब्लूटूथ अराम से यहांपे सांटूड़स को भी कनेक् सांथ इस टीवी के साथ connect कर सकते हैं जो डिजाइन इस टीवी की देखने में अच्छा दिखता है आपको बेजल स्थिन देखने मिलेंगे एंड जो फिनिश काफी अच्छी की गई है सोफिस्टिकेटड डिजाइन देखने मिलता है और आपके किसी भी होम अपलाइंस से जो है ये मैच कर जाएगा है आपको इससे टीवी में जो है वेब ओएस मिलता है क्योंकि ये लगी का टीवी है तो इसमें आपको आंडॉइड देखने को नहीं मिलेगा जो एंड्रोइड operating system होता है वो देखने को नहीं मिलेगा तो वेब OS मिलता है जो कि LG की तरफ से ही आता है जैसे आप Netflix Amazon Prime वगरा देखते हैं सभी इसमें देख पाएंगे Netflix है Amazon Prime है Hotstar है and YouTube भी है इसमें है सभी चीजे आप जो है easily enjoy कर पाएंगे इसी वेब OS में इस TV में यहां पर वाइड वीविंग एंगल मिलता है जो कि 60 डिग्रीज का है IPS 4 के पैनल है तो यहां पर इसमें आपको वाइड वीविंग एंगल मिलता है आप experience कर सकते हैं क्लियर वीशुल 60 डिग्रीज एंगल का तो आप कहीं भी जो है रूम में बैठ के easily TV को enjoy क कर सकते हैं यहां पर dynamic color enhancer मिलता है जो की adjust करता है colors को offer करता है अच्छे colors rich and natural colors आपको देखने को मिल जाएंगे इस यह dynamic color enhancer की मदल से इस TV में एक home dashboard का भी feature है जहां पर अगर आपने smart devices को इस TV के साथ में connect करके रखा है तो वहां से आप जो है home dashboard से directly अपने devices को smart devices को control कर सकते हैं इसके साथ आपको magic remote भी मिलता है तो आप daily routine भी यहां पर create कर सकते है magic remote control की मदद से इसमें AI भी आपको मिलता है जैसे की Google Assistant हो गया Alexa built-in है तो यहां पर Google Assistant and Amazon का Alexa दोनों ही supported है आप चाहे तो दोनों को ही commands देके अराम से आप अपने devices को भी control कर सकते हैं अपने जो TV को भी control कर सकते हैं अब मैं आप सभी को और भी अच्छा है इसका 65 इंच की display size देखनें मिलती है 4K का Ultra HD resolution मिलता है smart TV है आप इसमें applications वगेरा से भी download करके use कर सकते हैं HDMI के तीन ports मिलेंगे USB के दो port मिलेंगे built-in वाइफाई है इस टीवी का जो launch year है वह 2020 है आपको इधरनेट का भी option मिलता है यहां पर headphone jack इसमें नहीं देखनें मिलता है Bluetooth है Bluetooth से जो है आप अपने सभी चीजों को connect कर सकते हैं headphone तो यहां पर आपके पास वार वाला है तो headphone jack इसमें नहीं मिलता है वह कमी है और काफी अच्छा है इस टीवी का एनलाग टीवी रिसेप्शन भी है इसमें एंड वाइड वीविंग एंगल डिग्री यहां पर सपोर्टेट है जैसा मैंने आपको बताया 60 डिग्री का जो है यहां पर वाइड वीविंग एंगल है एंड 50Hz का refresh rate है इस टीवी का जो स्क्रीन की refresh rate होती है 50Hz की है अपको सभी वीडियो फार्मेट सपोर्टेट मिलेंगे 1.5GB की रैम मिलती है 4GB की इंटर्नल स्टोरेज देगरें मिलती है नेट्फ्लिक्स यूटूब डिजन प्लस होट स्टार और बहुत से और भी एप्लिकेशन्स होती है जी फाइव हो गया एपल टीवी हो गया प्राइम वीडियो हो गया यह सभी सपोर्टेट देखने को मिलेंगी वेब ओस मिलत तो वहां से आप और भी एप्लिकेशन को इंस्टाल कर सकते हैं डूटूट उन जाता है दो स्टीकर मिलेंगे जिनका आउट्पूट ट्वेंटी वाट्स का है यहां पे डीडियों वैच्वल भी मिलता है यहां पे स्टीकर आउट्पूट है सबूफर का जो मिलता है इसमें आपको स्मार्ट रिमोट मिलता है इंटरनेट एक्सेस आपको मिल जाएंगी इसके सांथ 21.3 kg का यह जो है वेट है इस टीवी का 21.6 kg अगर स्टैंड के सांथ कालकुलेट करें वान यह की वैरंटी है और इसकी जो प्राइस है फ्रेंड्स वह 82,999 रुपीस है इसे आप जो फ्लिपकाट के जरिए पॉंचेस कर सकते हैं दिखने में काफी अच्छा है इसमें नेटफ्लेक्स, प्राइम वीडियो, डिजिन प्रस हॉट स्टार, यूटूब वगरा सभी यूज़ कर सकते हैं आप और इसमें आपको LG का स्टोर मिलता है तो वहां से भी आ अगर चैनल पर नए है तो प्लीज सब्सक्राइब करके चैनल को जो है सब्सक्राइब करके बेल आइकों को दबा के आल कीजिए बस इस वीडियो में इतना ही चली मिलते हैं आपसे अगले डुमें तब तक वे जय हिंदु वंदे मातरम